नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूं Fantasy Winning 11 YouTube channel पर। और हमेशा की तरह आशा यही है कि आपके चेहरे पर मुस्कान होगी। आज हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं पाकिस्तान और इंग्लैंड दोनों ही टीमों के बीच खेले जाने वाले आज के पहले टी ट्वेंटी मुकाबले के बारे में। सात मैचों की ये सीरीज होने वाली है और दोस्तों इंग्लैंड की टीम पाकिस्तान पहुंच चुकी है। दोस्तों ऐसे में यदि बात करें आज के इस मुकाबले से जुड़ी हुई अपडेट के बारे में तो जोस बटलर कुछ मुकाबलों के लिए बाहर हो गए हैं, उनके पैर में इंजरी हो गई है। अब ऐसे में दोस्तों तीन सवाल उठते हैं, विकेट कीपिंग कौन करने आने वाला है, इसके अलावा टीम के लिए ओपन कौन करेगा और दोस्तों कप्तानी कौन करेगा। तो कप्तानी के लिए दोस्तों मोइन अली निश्चित तौर पर फिक्स हो चुके हैं। मोइन अली आज के मैच में कप्तान रहने वाले हैं और सबसे अच्छी बात दोस्तों मोइन अली के साथ ये रहने वाली है कि पहले कुछ मुकाबले जो पीएसएल के हुए थे वहां पर मोइन अली ने मैच खेले हैं, मतलब इस ग्राउंड से दोस्तों थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस मोइन अली को मिलता है। इसके अलावा इनकी टीम में एक एलेक्स हेल्स और है जो कि दोस्तों पी एस एल खेल चुके हैं, बाकी और कोई ज़्यादा प्लेयर इस टीम में शामिल नहीं है। दोस्तों और आपको बता दें एक और अपडेट के बारे में दोस्तों, जो कराची में मुकाबला ये हो रहा है इसमें दोनों ही टीमों से आपको ज़्यादातर डोमेस्टिक प्लेयर देखने को मिल जाएंगे। दोनों ही टीमों से आज के मुकाबले में कम से कम तीन से चार प्लेयर ऐसे मिलने वाले हैं जो कि दोस्तों आज डेब्यू करने वाले हैं। यानी कि आज की इस वीडियो में हम हर प्लेयर के बारे में बात करने वाले हैं, देखने वाले हैं कौन से ऐसे प्लेयर रहने वाले हैं जो कि दोस्तों डोमेस्टिक क्रिकेट में काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस करते हुए आए हैं और दोस्तों आज हमारे लिए ग्रैंड लीग में ट्रम्प कार्ड साबित हो सकते हैं। सब कुछ इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। बस दोस्तों आपको सबसे पहले हमारे TELEGRAM CHANNEL से जुड़ना है। TELEGRAM CHANNEL से नहीं जुड़े हैं तो डिस्क्रिप्शन में इसका आपको लिंक मिल जाएगा, बड़ी आसानी से आप वहां से हमसे जुड़ जाएंगे। दोस्तों TELEGRAM CHANNEL पर हम आपको फाइनल अपडेट और फाइनल टीम प्रोवाइड करा देंगे। वहीं दोस्तों इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा क्योंकि काफी कुछ फेरबदल इस टीम में आपको देखने को मिलने वाले हैं। दोस्तों ग्राउंड रिपोर्ट से लेकर हेड टू हेड मुकाबलों के अलावा सब कुछ इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। बाकी दोस्तों देखने वाले हैं टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के मुकाबले जो इस ग्राउंड पर पहले हुए हैं उनमें किस प्रकार से परफॉर्मर ने परफॉर्मेंस किया है। तो शुरुआत करते हैं और सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों वेन्यू के बारे में। तो नेशनल स्टेडियम कराची में यह मुकाबला होने वाला है और दिसंबर दो हज़ार इक्कीस के बाद से यहाँ मुकाबले नहीं हुए हैं, खासतौर पर इंटरनेशनल मुकाबलों की बात करें तो। तो दोस्तों दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में पाकिस्तान और वेस्टइंडीज के तीन मुकाबले हुए थे जिनमें तीनों के तीनों मुकाबलों में पाकिस्तान ने यहाँ पर बाजी मारी है। दोस्तों PITCH REPORT पर अभी थोड़ी देर में आने वाले हैं, लेकिन यदि बात करें पर टी ट्वेंटी स्टैटिस्टिक्स के बारे में तो सात मुकाबले यहाँ पर खेले गए हैं। पांच मुकाबले पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते हैं और दो मुकाबले बाद में यानी कि चेस करने वाली टीम ने जीते हैं। सातों के सातों मुकाबले दोस्तों यहाँ पर पाकिस्तान ने जीते हैं। पाकिस्तान एक बार फिर फेवरेट टीम रहने वाली है, लेकिन इंग्लैंड की टीम भी दोस्तों कम नहीं है क्योंकि इनके पास भी कुछ प्लेयर ऐसे हैं जो कि पीएसएल इस ग्राउंड पर खेल चुके हैं। बाकी दोस्तों बात करें एवरेज स्कोर के बारे में तो काफ़ी बड़े स्कोर आपको इस ग्राउंड पर देखने को मिल जाएंगे। एवरेज स्कोर की बात करें तो एक सौ का रहा है, लेकिन पिछले कुछ मुकाबलों में ये स्कोर 200 प्लस के पार गया है। मतलब कि दोस्तों आज एक बार फिर बल्लेबाजों की बल्ले बल्ले इस मुकाबले में होने वाली है। गेंदबाजों की बात करें तो जो डेथ ओवर्स में विकेट मिलते हैं सिर्फ वही विकेट यहाँ पर देखने को मिलने वाले हैं। बाकी थोड़े बहुत विकेट दोस्तों पाकिस्तान के स्पिनर निकाल देंगे, क्योंकि उन्हें इस ग्राउंड का काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस रहा है। आउटफील्ड एकदम फास्ट है, तो ऐसे में एक बार यदि गेंद फील्डर को क्रॉस करेगी निश्चित तौर पर बाउंड्री यहाँ पर मिलने वाली है। दोस्तों आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे हेड टू हेड मुकाबलों के बारे में। तो 21 मुकाबले दोनों टीमों ने आपस में खेले हैं। चौदह मुकाबलों में इंग्लैंड और छः मुकाबलों में पाकिस्तान की टीम ने बाजी मारी है। लेकिन आपको बता दें आज दोस्तों पाकिस्तान का होम ग्राउंड है और पाकिस्तान पीएसएल के काफ़ी मुकाबले इस ग्राउंड पर खेल चुकी है। तो ऐसे में दोस्तों आज एक बार फिर पाकिस्तान का पलड़ा भारी इस मुकाबले में रहने वाला है। रिसेंट मुकाबलों की बात करें तो पाकिस्तान की टीम दोस्तों पिछले दोनों मुकाबले हार कर आई हुई है श्रीलंका से। एक मुकाबला सुपर फोर का था दोस्तों, वहीं एशिया कप का फाइनल में ये टीम हारी है। यानी ओवरऑल देखें दोस्तों आज ग्राउंड अलग है, टीम अलग है, सब कुछ अलग होने वाला है और दोस्तों होम कंडीशन में पाकिस्तान खेल रही है, तो ऐसे में पाकिस्तान का पलड़ा आज के मुकाबले में भारी रहने वाला है। लेकिन इंग्लैंड की टीम की बात करें दोस्तों इसमें कुछ ऐसे डोमेस्टिक प्लेयर आपको देखने वाले हैं जो कि दोस्तों मैच को किसी भी वक्त बदलने की क्षमता रखते हैं। और ऐसे में सबसे खासतौर पर बात करने वाले हैं दोस्तों ओपनर्स के बारे में। खासतौर पर इंग्लैंड की तरफ से देखेंगे दोस्तों जोस बटलर के स्थान को कौन फिल यहाँ पर कर सकता है। तो अब आते हैं हम PITCH REPORT के ऊपर और बात करने वाले हैं कि पिच से किस प्रकार से दोस्तों मदद मिलने वाली है। सबसे पहली चीज़ दोस्तों बात करेंगे अपन बल्लेबाजों के बारे में। तो यहाँ पर जो भी बल्लेबाज आप अपनी टीम में शामिल कर रहे हैं कोशिश करिएगा कि दोनों ही टीमों से आप टॉप ऑर्डर के बल्लेबाजों को अपनी टीम में शामिल कर कर चल सकें, क्योंकि आज इस ग्राउंड पर काफ़ी ज़्यादा रन है और दोस्तों हर तरफ आपको रन ही रन दिखने वाले हैं। जब ड्रीम टीम आपके सामने आएगी दोस्तों, यानी मैच खत्म होने के बाद ड्रीम टीम जो आती है उसमें दोस्तों आपको देखने को मिलेंगे कैप्टन और वाइस कैप्टन। आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन जो दिखने वाले हैं वो सिर्फ और सिर्फ बल्लेबाज ही आपको यहाँ पर दिखने वाले हैं। अब बात करें तो इस पिच पर बॉलर्स के बॉलर्स के लिए क्या है, तो दोस्तों पहली इनिंग में दोस्तों यहाँ पर शुरुआत के छः ओवर में, छः ओवर भी नहीं दोस्तों, कम से कम दो से तीन ओवर में जब तक बॉल नया रहने वाला है तब तक बॉलरों को स्विंग मिलेगी। इसके बाद दोस्तों स्विंग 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 समाप्त होने वाली है। और बात करें दूसरी पारी में तो यहाँ पर थोड़ी बहुत दोस्तों मदद स्पिनरों को मिलने वाली है। अब ऐसे में दोस्तों शादाब खान, मोहम्मद नवाज और दोस्तों मोइन अली, ये तीन ऐसे प्लेयर रहने वाले हैं। और दोस्तों इनकी टीम में एक आदिल रशीद, चार स्पिनर ऐसे रहने वाले हैं जो कि सेकंड इनिंग में हम सिलेक्शन करने वाले हैं। खासतौर पर जो दोस्तों बाद में गेंदबाजी करेंगे स्पिनर, उन्हें ही हम अपनी टीम में शामिल करने की पूरी कोशिश करने वाले हैं। इसके अलावा डेथ ओवर्स में जो बॉलर अच्छा है दोस्तों वो विकेट निकालने में सक्षम यहाँ पर रहने वाला है। लेकिन ओवरऑल देखें तो बल्लेबाजों के लिए काफ़ी फ्रेंडली ये विकेट रहने वाला है, एकदम फ्लैट एकदम सपाट विकेट है दोस्तों, फ्रेश विकेट है, इसलिए और भी ज़्यादा रन यहाँ पर बनने वाले हैं। और दोस्तों शुरुआत करते हैं, अब सबसे पहले बात करेंगे यहाँ से अपन विकेट कीपिंग सेक्शन के बारे में। लेकिन उसके पहले यदि आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, चैनल पर पहली बार विजिट हुए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना।
दोस्तों आगे बढ़ने से पहले बात करते हैं जो तीन मुकाबले इस ग्राउंड पर खेले गए हैं उनकी, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे बड़े बड़े स्कोर। सबसे पहली चीज़ दोस्तों यहाँ पर जो बल्लेबाजों ने परफॉर्मेंस किया है वो टॉप ऑर्डर के फोर बल्लेबाज दोनों ही टीमों से रहे हैं। और दोस्तों पाकिस्तान की टीम में थोड़े स्पिनर अच्छे हैं तो इसका फ़ायदा दूसरी पारी में इनको मिल सकता है। लेकिन एक बात का ध्यान रखिएगा, यहाँ पर ओस की संभावना ज़्यादा है तो ऐसे में स्पिनर को ग्रिप बनाने में काफ़ी दिक्कत आने वाली है। दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अब बात करेंगे अपन यहाँ से विकेट कीपिंग सेक्शन के बारे में। तो पाकिस्तान के लिए मोहम्मद रिजवान एक बार फिर शानदार प्लेयर यहाँ पर साबित होने वाले हैं, शानदार पिक साबित होने वाले हैं। सबसे अच्छी बात ओपन कर रहे हैं और पिछली काफ़ी शानदार फॉर्म में ये दोस्तों आए हैं। पचपन रन लास्ट मुकाबले में इन्होंने बनाए हैं जो कि फाइनल मुकाबला था एशिया कप का। इसके अलावा दोस्तों पूरी सीरीज में आपने देखा है एशिया कप में काफ़ी शानदार रिजवान ने परफॉर्मेंस किया है, इसलिए रिजवान हमारे लिए मोस्ट पिक रहने वाले हैं। अब बात करें इंग्लैंड की तरफ से तो दोस्तों जॉस बटलर टीम में शामिल नहीं है, उनके स्थान पर फिल सॉल्ट दोस्तों ओपन करने आने वाले हैं। विकेट कीपरिंग भी ये प्लेयर करेगा, लेकिन कप्तानी की बात करें तो मोइन अली एक बार फिर कैप्टन टीम इंग्लैंड के होने वाले हैं। दोस्तों अब बात करें चार मुकाबले इस बंदे ने खेले हैं, 68 ही रन बनाए हैं, सत्रह का इनका एवरेज है और सत्तावन हाईएस्ट इनके बल्ले से निकले। बाकी दोस्तों पिछले तीन मुकाबलों में इनके द्वारा कोई भी स्कोर नहीं किया गया है। अब ये बात हुई दोस्तों इंग्लैंड में जो इन्होंने मुकाबले खेले हैं ये इंग्लैंड में खेले हैं, लेकिन पाकिस्तान की बात करें तो यहाँ पर सपाट पिच होने, सपाट पिच दोस्तों मिलने वाली है और थोड़ा बहुत ये बल्लेबाज यदि एक से दो ओवर दोस्तों यहाँ पर रुक जाता है तो बड़ा स्कोर करने में सक्षम है। दोस्तों आसान पिक ये हमारे लिए रहने वाला है, यानी यहाँ से बात करें तो इन दोनों ही बल्लेबाजों को आप ड्रॉप कर कर नहीं चल सकते हैं, दोनों ही बल्लेबाजों को आपको अपनी टीम में शामिल करना है, खासतौर पर हेड टू हेड मैचों की बात करें तो। दोस्तों बात करें बल्लेबाजों के बारे में तो पाकिस्तान तरफ से बाबर आजम, दोस्तों बाबर आजम का पिछला कुछ फॉर्म आपने देखा है ठीक ठाक नहीं चल रहा है, लेकिन फिर भी दोस्तों बाबर आजम आज मोस्ट पिक रहने वाले हैं, खासतौर पर हेड टू हेड स्मॉल लीगों में, क्योंकि दोस्तों बाबर आजम का ये होम ग्राउंड रहने वाला है और कराची में काफ़ी मुकाबले इन्होंने खेले हैं, इसका फ़ायदा इन्हें मिलने वाला है, तो बाबर आजम को आप ड्रॉप कर कर नहीं चल सकते हैं। अब दोस्तों बात करेंगे शान मसूद के बारे में, जो कि दोस्तों डोमेस्टिक टी ट्वेंटी इन्होंने खेले हैं, आज इनका डेब्यू होने वाला है, क्योंकि फ़खर जमान टीम में नहीं है तो उनके स्थान पर यह बल्लेबाज बल्लेबाजी करेगा। सत्रह एक सौ सत्रह मुकाबले खेले हैं, लगभग तीन हज़ार रन इन्होंने बनाए हैं, अट्ठाईस का एवरेज और एक सौ तीन रन इनका हाईएस्ट रहा है। और पिछले कुछ मुकाबलों में जो कि मुल्तान यानी पाकिस्तान में ही खेले हैं दोस्तों, पी एस एल के ये मुकाबले हैं, पिछले कुछ मुकाबलों में इनका दोस्तों देखा जाए तो ठीक ठाक स्कोर नहीं है, तो ऐसे में आज हम भी इस पर रिस्क ले सकते हैं और इसको हम ड्रॉप कर कर चल सकते हैं। बाकी बात करें खुशदिल शाह के बारे में तो दोस्तों एशिया कप इनका एकदम बेकार गया है, अभी के लिए हम भी इन्हें ड्रॉप कर कर चलने वाले हैं। अब बात करें आसिफ अली के बारे में तो काफ़ी नीचे बल्लेबाजी करने ये प्लेयर आता है। जैसा कि दोस्तों आपने एशिया कप में यदि मैचों को लाइव देखा है, वहाँ की आपने कॉमेंट्री सुनी है, तो एक्सपर्ट्स का यही कहना है कि आसिफ अली को ऊपर आना चाहिए। दोस्तों आसिफ अली को कम से कम पाँचवें छठवें नंबर पर तो आना ही चाहिए, क्योंकि इनको ज़्यादा मौका नहीं मिलता है। तो ऐसे में दोस्तों हम सेफ प्लेयर के तौर पर इन्हें अपनी टीम में शामिल नहीं करेंगे, क्योंकि दोस्तों आप देख सकते हैं एशिया कप में मात्र चार बार इनकी बल्लेबाजी आई है और वहाँ पर सोलह सोलह रन मात्र दो बार इन्होंने बनाए हैं। यानी ओवरऑल देखें तो एशिया कप इनका सही नहीं रहा है, क्योंकि इनका बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे रहता है। अब बात करें इंग्लैंड की तरफ से बल्लेबाजों में दोस्तों एलेक्स हेल बहुत बड़ा पिक रहने वाला है, कैप्टन वाइस कैप्टनसी का बेस्ट ऑप्शन ये रहने वाला है। इसके पीछे दो कारण हैं। पहली चीज़ तो दोस्तों पिच रहने वाली है यानी ग्राउंड रहने वाला है, ये पूरा एलेक्स हेल को सपोर्ट करने वाला है। इसके अलावा एलेक्स हेल ने पीएसएल के कुछ मुकाबले कराची में खेले हैं, यानी पिच से पूरी तरह से ये प्लेयर अवगत है, इसलिए कैप्टन वाइस कैप्टनसी का बेस्ट ऑप्शन ये रहने वाला है। पिछले कुछ मुकाबलों में ठीक ठाक स्कोर भी किया है और आज पूरा दोस्तों बैटिंग फ्रेंडली विकेट होने के कारण एलेक्स हेल आज का ट्रंप प्लेयर रहने वाला है। वहीं नंबर तीन पर डेविड मलान काफ़ी शानदार पिक रहने वाले हैं दोस्तों, निश्चित तौर पर आप अपनी टीम में शामिल करें। इसके अलावा दोस्तों आप ब्रूक को ड्रॉप कर कर आप अपनी टीम में टिम डेविड को दोस्तों जो टिम डेविड हम लेने वाले हैं उन्हें अपनी टीम में शामिल कर कर चलेंगे। दोस्तों बात करेंगे पाकिस्तान की तरफ से इफ्तियार अहमद के बारे में, तो इफ्तियार अहमद को भी ज़्यादा मौके नहीं मिल रहे हैं और इतना अच्छा इनका दोस्तों देखा जाए तो एशिया कप नहीं गया है, तो अभी के लिए दोस्तों हम इन्हें ड्रॉप करने वाले हैं, लेकिन फिर भी दोस्तों हेड टू हेड में आप इनको ड्रॉप ना करें क्योंकि नंबर चार पर ये बल्लेबाजी करने आने वाले हैं। शादाब खान मोस्ट पिक रहने वाले हैं दोस्तों, बल्लेबाजी में ये कभी भी ऊपर आ सकते हैं और बॉलिंग की बात करें तो एशिया कप में शानदार बॉलिंग इन्होंने की है। अब बात करें मोहम्मद नवाज के बारे में, तो मोहम्मद नवाज दोस्तों काफ़ी कुछ मैचों में आपने देखा है चौथे नंबर पर बल्लेबाजी करने आए थे, उस मुकाबले में बयालीस रन की पारी इन्होंने खेली थी और इसके अलावा छठवें नंबर पर आने के बाद छब्बीस रन की पारी एशिया कप में खेली है। यानी ओवरऑल देखें अच्छा पिक है, आप इसको ड्रॉप कर कर नहीं चल सकते क्योंकि दूसरी पारी में थोड़ी बहुत दोस्तों पिच ढीली पड़ जाएगी तो वहाँ पर इनको स्पिन मिलने की पूरी उम्मीद है, तो आराम से आप इस पिक को अपनी टीम में शामिल कर चल सकते हैं। अब बात करें मोइन अली के बारे में, तो नंबर पाँच पर बल्लेबाजी करते हुए दिख सकते हैं। हो सकता है दोस्तों आज के मुकाबले में ये नंबर तीन पर भी बैटिंग करें, डेविड मलान नंबर चार पर पहुंच जाएंगे। दोस्तों वहां पर बात करें तो लगातार टीम के लिए स्कोर कर रहे हैं और विकेट भी टीम के लिए निकाले हैं और हाल ही में इन्होंने पीएसएल के मुकाबले खेले हैं, तो उस हिसाब से देखें तो कैप्टन वाइस कैप्टनसी का हेड टू हेड में बेस्ट ऑप्शन ये प्लेयर रहने वाला है। सैम करन की बात करें <clears throat> तो दोस्तों पिछले कुछ मुकाबलों से इनको विकेट नहीं मिले हैं, छः में से पाँच मुकाबले में इस प्लेयर को विकेट नहीं मिले हैं। वहीं यदि रनों की बात करें तो दोस्तों इनको ज़्यादा मौके नहीं मिले हैं और सिंगल डिजिट में इन्होंने स्कोर किया है, इसलिए सैम करन को आज आप ड्रॉप कर कर चल सकते हैं। डेविड विली की बात करें दोस्तों शुरुआत में स्पिन मिले, शुरुआत में स्विंग मिलेगा तो वहाँ पर ये प्लेयर कारगर साबित हो सकता है, खासतौर पर बाबर आजम के सामने। बाकी दोस्तों ओवरऑल डेथ ओवर्स में भी कोई खास प्लेयर नहीं है दोस्तों, इसलिए इस प्लेयर को आप तभी टीम में शामिल करें जब पहली इनिंग में ये बॉलिंग करने आ रहे हैं। अब बात करें क्रिक बॉक्स के बारे में, दोस्तों डेथ ओवर्स में बॉलिंग करते हैं और स्टार्टिंग में ही बॉलिंग करते हैं, अच्छा पिक है, आप इसे अपनी टीम में शामिल कर कर चल सकते हैं। नसीम शाह की बात करें, एशिया कप में लगातार टीम के लिए विकेट निकाले हैं, राइट आर्म फास्ट गेंदबाज हैं दोस्तों, अच्छी गेंदबाजी अभी तक करते हुए आए हैं। यानी ओवरऑल देखें तो ये प्लेयर एक ऐसा रहने वाला है जिसे आप टीम में शामिल कर कर चल सकते हैं। हरीश रऊफ लगातार दोस्तों अपनी पेस से प्लेयर को बीट कर रहा है, लेकिन आज सामने इंग्लैंड की टीम है जो कि दोस्तों पेस बॉलर्स को अच्छा खेलती है, तो आप हरीश राफ के ऊपर आज के मैच में रिस्क लेकर चल सकते हैं। बाकी उस्मान कादिर को दोस्तों प्लेइंग मिलेगी या नहीं मिलेगी इसका फाइनल कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन इसकी जानकारी हम आपको TELEGRAM CHANNEL पर प्रोवाइड कराने वाले हैं।
इंग्लैंड की तरफ से बात करें तो टूपली दोस्तों निश्चित तौर पर आपको इस प्लेयर को ड्रॉप करना है। जब पहले बॉलिंग करती है इंग्लैंड की टीम तो वहां पर आप इन्हें टीम में शामिल करें, क्योंकि लेफ्ट आर्म सीमर है, तो ऐसे में दोस्तों बाबर आजम और रिजवान को ये परेशान कर सकता है। आदिल रशीद की बात करें तो आदिल रशीद दोस्तों पिछले दोनों मुकाबलों से विकेट नहीं मिले हैं और स्पिन ट्रैक इतना अच्छा नहीं है और पाकिस्तान की टीम स्पिनरों को काफ़ी अच्छा खेलती है, तो इसको आज के मैच में ड्रॉप कर कर हम चलने वाले हैं। बाकी मार्क वुड के बारे में बात करें, डेथ ओवर्स में एक आध विकेट इन्हें मिल सकता है, बाकी कोई और शुरुआत में विकेट इनको नहीं मिलेगा, तो इस प्लेयर को आप ड्रॉप करकर चल सकते हैं। बाकी बेंच स्ट्रेंथ से कोई प्लेयर टीम में शामिल होता है तो इसकी जानकारी हम TELEGRAM CHANNEL पर आपको प्रोवाइड करा देंगे, डिस्क्रिप्शन में इसका आपको लिंक मिल जाएगा, बड़ी आसानी से आप वहां से हमसे जुड़ जाएंगे। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों।